तो आज हम बनाने जा रहे हैं आवला मिर्ची अद्रक के साथ और यह बहुत ही टेस्टी लगती है यह जिस तरह से एक पिकल काम करता है ना सेम वही काम यह करता है लेकिन नुकसान नहीं करता है जो लोग डाइट लवर होते हैं वो लोग अचार के जगह यह यूज करें कि आमला वैसे ही बेट लूज करता है तो इसके लिए मैंने यह थाइसो ग्राम जितना आमला लिया और अद्रक ले ली है मैंने तीन इंच के बरावर तो देखते हैं गाइस इसको कैसे बनाए और इन देखे हमानले को काफी नहीं कर लिया है कि मोरती मिर्च ले लिए और शाथ में यह बीच में से चीत लगा दिया और साथ में मैंने अध्रक के कुछ प्रेशिज्य कर दिया है इंको इस तरहं से लंबा-लंबा लंबा बत्ला प्रेशं लिया है और निnormह डिशाय सकश प् तू पींच हेंग डाली है और तीस्पून जीरां प्रांसे में एक दीर चम्मच के बराबर नमक डाली है मैंने ढाली हो जुतना आमला था और हल्दी लेली है आदा चम्मच दनिया पाउटर लेलिया है और आदा चम्मच ही फ्यट चिली ले लिए प्रिकी यह जाधा तेज नहीं होती है इसनी मैंने इसमें रेड नमक डाली है और अगर लाल मिर्च नहीं यूज कभी तो पाली मिर्च पी यूज को सकते हैं और इसमें अब ये में सब आमला, हरी मिर्च और अबरभ जुमाने कट करके रखिया ना ये सब डाल देंगे इसको अच्छे डंसे मिक्स कर लेंगे मसाले में मिक्स करके इसमें वन फोर सफ पानी बाल देंगे और इसको इसी तरह से पांच मिनिट के लिए कवर करके रख देंगे पांच मिनिट के बाद इसको खोलेंगे और सिम कर देंगे मिल्डियम कर देंगे प्लेम को तो अब हम इसता डखतन खोल कर देखेंगे एक्जिक्ट फाइव मिनट के बाद इसका जो पानी है वो सुख गया है अगर नहीं तूका है तो फ्लेम को फुल करके इसका पानी सुखा लेंगे और इसके अंदर ये थोड़ा हरा दुनिया डाल देंगे इसका कलर भी भाल अच्छा लगेगा अच्वार की जरूर की इनी पड़ेगी इसमें आप चाहें तो मेथी डाला डाल सकते हैं 개ली यह सब नहीं खाते हैं तो मैंने नहीं डाला है वह सब आदा अबर समय दिल जाएगा इसलिए और वह जीरे के साथ डलेगा तो अब मैं अफ्लेम को आफ कुर दूंगी तो गाइज रिडी है हमारे आमला मिर्ची अद्रक का टेस्टी टेस्टी अचार सबजी भी कह सकते हैं लेकिन अचार की तरह यूज होता है इसलिए मैं तो अचार ही बलूँगी तो गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा बताएगा अचार संधियो टेकर यूज है थैहल्दी बाइज!